Welcome to my YouTube channel. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Anglo-French Conflict या Carnatic War भी बोल सकते हैं। जो ब्रिटिशर्स और French के बीच जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, टोटल तीन Carnatic Wars हुई जो ब्रिटिशर्स और French East India Company के बीच हुई। इसमें कुछ इंडियन शासक भी थे और रीजन रहा था इनका, इस वॉर का जो रीजन था वो था व्यापार, ठीक है। तो फर्स्ट जो Carnatic War हुई वो 1748 से 44 से 48 के बीच में हुई और English और French के बीच हुई ये फाइट, ठीक है। और इसमें क्या था कि जो French force थी वो किसके अंडर थी, Dupleix जो इनके गवर्नर थे इनके बीच अंडर थी। और ये जो फर्स्ट Carnatic War थी वो थी एक ऑस्ट्रेलिया उत्तराधिकारी के लिए ये वॉर थी। ये एक यूरोपियन संघ था जो भारत में भी फैल गया। और इसमें क्या हुआ, एक बैटल हुई, बैटल ऑफ St.Thome, ठीक है। और ये कहाँ पे हुई, madras में हुई, जिसमें किसके बीच हुई, nawab of Carnatic और French army के बीच हुई, ठीक है। इसमें नवाब, जो nawab of carnatic army के थे वो हार गए थे और French army जो थी, जो Dupleix के अंडर थी, वो जीत गई थी। उस, इसमें उसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने French army ने जो है madras की घेराबंदी कर ली। फिर इस जो वॉर का जो एंड हुआ वो किसके साथ हुआ, वो Treaty of Aiv-La-Chapelle कब हुई, 1748 में हुई। तो आपने याद रखना है कि फर्स्ट Carnatic War कब हुई और इसका जो एंड हुआ वो किसके साथ हुआ, कौन सी संधि के साथ हुआ, और इसमें जो St.Thome में जो बैटल हुई वो कहाँ पे हुई और किसके बीच हुई और इसमें किसकी हार हुई। तो ये चीजें आपने ध्यान में रखनी है। Second Anglo-French War या आप बोल सकते हैं second Carnatic War, time period आपने याद रखना है 1749 से लेके 54 तक का टाइम पीरियड था। और इसमें जो Dupleix थे, जो French के जो गवर्नर थे, उनके सपोर्ट में कौन थे, मुजाफर जंग हैदराबाद के और चंद साहेब जो Carnatic आरकोट के थे। और ब्रिटिशर्स के सपोर्ट में कौन थे, नासिर जंग हैदराबाद एवं मोहम्मद अली आरकोट के, ठीक है। और इसमें क्या था मेन कि जो Dupleix थे, जो French के गवर्नर थे, उनको France वापस बुला दिया गया और इनको जो है रिप्लेस किया गया चार्ले Godehu से। फिर चार्ले Godehu जो है French के गवर्नर बने, नेक्स्ट जो गवर्नर बने, और इन्होंने एक ट्रीटी साइन की, ट्रीटी ऑफ पुडुचेरी, कब की, 1755 में। और ये जो संधि हुई, पुडुचेरी की जो संधि हुई, इसको क्या कहते हैं, Godehu की संधि भी कहते हैं, ट्रीटी ऑफ Godehu. और इसमें क्या हुआ कि सेकंड Carnatic War में ब्रिटिशर्स की जीत हुई थी। This treaty give Britishers a strong hold in Carnatic. इस संधि से क्या हुआ कि जो ब्रिटिशर्स थे उनका एक स्ट्रॉन्ग होल्ड बन गया Carnatic में, और French were able to keep strong hold in Hyderabad. पर French का जो था एक स्ट्रॉन्ग होल्ड अभी भी था हैदराबाद में।
इसके बाद हम पढ़ेंगे third Carnatic war. Third Carnatic war का जो टाइम था वो था सतारह सौ सतुंजा से लेके तिरसठ तक का, और इसको जो है यूरोप में लोकल वर्जन में कहते थे सेवन ईयर वॉर, ठीक है। और ये सात साल तक जो है ये वॉर चली। French force को जो साउथ साइड लीड कर रहे थे वो थे कॉम्टे de lally, और इस इन्होंने जो है एक fort St David फोर्ट था जो तमिलनाडु में था, उसको जो है इन्होंने कैप्चर कर लिया। और British फोर्स थी वो किसके अंडर थी? Sir Eyre Coote के अंडर थी। फिर एक बैटल ऑफ Wondiwash हुई, कब हुई? सतारह सौ साठ में हुई, जिसमें जो है French army ब्रिटिशर्स के द्वारा हार गई। और इन्होंने क्या किया British ने कि जो इनकी जो capital थी पुडुचेरी, उनको जो, उसको जो इन्होंने कैप्चर कर लिया। फिर बाद में क्या हुआ, इस जो वॉर का जो एंड हुआ वो किसके साथ हुआ? एक पेरिस की संधि हुई। पेरिस की संधि के साथ इस वॉर का एंड हुआ। और ये कब साइन हुई? सतारह सौ तिरसठ में हुई। इस ट्रीटी के हिसाब से क्या था कि जो चंदनगर एंड जो पुडुचेरी थे वो फ्रांस को, फ्रांस को जो है वापस कर दिए गए और फ्रांस गवर्नमेंट जो थी वो एग्री हो गई British क्लाइंट गवर्नमेंट के सपोर्ट के लिए। इसी के साथ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं नई वीडियोस अपलोड करूं आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। Thank you.